नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम आपको उत्तर गुजरात और सौराष्ट्र के मूंगफली बाजार के ताज़ा अपडेट और उन्नत विश्लेषण के साथ रूबरू करवाएंगे। 10 अक्टूबर को सौराष्ट्र के कई हिस्सों में हल्की बारिश और अष्टमी के त्योहार के चलते मंडियों में मूंगफली की आवक थोड़ी कम रही, जिससे भाव में 10 से 15 रुपये का उछाल देखने को मिला। खासकर सूखे माल की कमी के कारण बाजार में तेजी आई। दूसरी ओर उत्तर गुजरात में बड़ी मात्रा में नई मूंगफली की आवक दर्ज की गई। यहाँ एक लाख बोरी से ज्यादा मूंगफली मंडियों में पहुंची। आज कुल मिलाकर सौराष्ट्र और उत्तर गुजरात की मंडियों में एक दशमलव चार शून्य लाख बोरी के आसपास की आवक रही। हालांकि व्यापारियों का मानना है कि अगर बारिश जारी रहती है तो मूंगफली की आवक पर ब्रेक लग सकता है और इससे भाव में और भी उछाल आ सकता है। अष्टमी के कारण सौराष्ट्र की कई मंडियों में व्यापार सामान्य से कम रहा और अब सभी की निगाहें मौसम पर टिकी हुई हैं। गोंडल मंडी में आज तीस हजार से बत्तीस हजार बोरी की आवक हुई, जिसमें से तेरह हजार बोरी के करीब व्यापार हुआ। एवरेज क्वालिटी के भाव 1145 से 1275 रुपये प्रति 20 किलोग्राम रहे, जबकि बेस्ट क्वालिटी के भाव 1111 से 1201 रुपये प्रति 20 किलोग्राम दर्ज किए गए। राजकोट मंडी में अष्टमी के कारण नई आवक बंद रही, हालांकि पहले से लंबित चौदह हजार बोरी का व्यापार हुआ। यहां एवरेज क्वालिटी के भाव 1090 से 1320 रुपये और बेस्ट क्वालिटी के भाव 900 से ग्यारह सौ पैंसठ रुपये प्रति 20 किलोग्राम दर्ज किए गए। सौराष्ट्र मंडी में आज कुल चालीस हजार से पैंतालीस हजार बोरी की आवक देखी गई। उत्तर गुजरात की मंडियों की बात करें तो यहां एक लाख बोरी से ज्यादा की आवक दर्ज हुई। डीसा मंडी में पचास हजार बोरी के करीब नई मूंगफली की आवक हुई, जिसमें सैंतीस नंबर की मूंगफली एक हज़ार से तेरह सौ रुपये और चौबीस नंबर की मूंगफली बारह सौ से चौदह सौ साठ रुपये प्रति बीस किलोग्राम पर बिकी। पालनपुर मंडी में नौ हज़ार तीन सौ बयासी बोरी की आवक के साथ भाव एक हज़ार से चौदह सौ तीस रुपये प्रति बीस किलोग्राम रहे। पाथावाड़ा मंडी में बत्तीस हजार दो सौ पैंसठ बोरी की आवक हुई, जहां सैंतीस नंबर की मूंगफली के भाव एक हज़ार अस्सी से बारह सौ पचास रुपये और चौबीस नंबर की मूंगफली के भाव बारह सौ से चौदह सौ चालीस रुपये प्रति बीस किलोग्राम रहे। हिम्मतनगर और गुंदरी में भी आवक देखी गई, जहां क्रमशः आठ हजार और बारह सौ से पंद्रह सौ बोरी की मूंगफली मंडी में पहुंची। मूंगफली में आने वाले महीनों में क्या होने की संभावना है, जानने के लिए आप हमारी पेड सर्विसेज के लिए हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।